हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम चरणदीप कपूर है। इस वीडियो के अंदर हम निफ्टी के अंदर options और bitcoin के अंदर options के बारे सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ हम इसके trading आवर्स को कंपेयर करेंगे, एक्सपायरीज़ को, मार्जिन रिक्वायरमेंट्स, कोलैटरल रिक्वायरमेंट्स और स्ट्रैडल प्रीमियम को कंपेयर करेंगे और ऑल्सो दोनों को ट्रेड करने के अंदर के रिस्क्स को कंपेयर करेंगे। ऑल्सो गाइज, अगर आपके आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं जो आप पूछना चाहते हैं, लेट सपोज trading के बारे, Delta Exchange को यूज़ करने के बारे या जनरल crypto मार्केट के बारे, तो हम एक लाइव स्ट्रीम होल्ड कर सकते हैं जहाँ पर एक क्वेश्चन आंसर सेशन हो सकता है, जहाँ पर आप अपने कमेंट्स करेंगे और मैं आपके कमेंट्स को रिप्लाई कर सकता हूँ। तो अगर आप में से ज़्यादा लोग ये चीज़ चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए। अगर more than hundred people comment करते हैं तो इसका मतलब इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा है इस चीज़ का, एंड बेस्ड ऑन आपके ऑडियंस के इंटरेस्ट पे तो हम डिसाइड कर सकते हैं कि एक यूट्यूब लाइव स्ट्रीम होल्ड कर लें, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला मेट्रिक जो हम डिस्कस करेंगे वो है trading आवर्स। तो जैसा कि आप सबको पता होगा, निफ्टी जो है नौ पंद्रह से लेकर साढ़े तीन तक ट्रेड होता है दो सौ बीस दिन पर ईयर में, ठीक है। इसी की जगह bitcoin twenty four hours a day trade होता है, सातों दिन, three sixty five days of the year, हमेशा मार्केट ओपन रहती है, कभी बंद नहीं होती। अब इन दोनों के अंदर फ़र्क क्या है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं निफ्टी मतलब less than one fifth of the time trade होता है, यानी कि जितना टाइम bitcoin ट्रेड होता है उसका सिर्फ बीस percent of the time Nifty trade होता है। तो यानी कि आपके पास trading आवर्स और trading अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाती हैं। इसी के साथ साथ अगर आप एक चीज़ और नोटिस करेंगे कि सिंस निफ्टी के अंदर साढ़े तीन के बाद मार्केट बंद हो जाती है और अगली मार्केट नौ पंद्रह ही खुलती है, तो अगर इस टाइम के दौरान कोई बिग न्यूज़ आ जाती है, मार्केट के अंदर कोई रिज़ल्ट आता है, इलेक्शन रिज़ल्ट आ जाता है, या कोई वॉर अनाउंसमेंट हो जाती है, या कोई भी अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ आ जाती है, तो मार्केट से एक बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन ओपन हो सकती है। तो इसी के अंदर जो लोग शॉर्ट प्रीमियम ट्रेड करते हैं, जैसे शॉर्ट स्ट्रैंगल, शॉर्ट स्ट्रैडल्स, तो उन लोगों के लिए रिस्क बढ़ सकता है और उनका जो एक ब्लैक स्वान इवेंट या एक ख़राब इवेंट के टाइम पे लॉस हो सकता है, अपसाइड या डाउन साइड में, वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो सकता है। यही केस में bitcoin के अंदर आप अपने शॉर्ट स्ट्रैडल्स, शॉर्ट स्ट्रैंगल्स चौबीस घंटे ओपन रख सकते हैं, क्योंकि आप एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अब आपने अगर स्टॉप लॉस लगा दी तो आपके ट्रेड के अंदर लॉस लिमिटेड है, उससे ज़्यादा लॉस नहीं होगा। बट यही केस अगर आप निफ्टी के अंदर देखेंगे तो अगर मार्केट पाँच परसेंट गैप डाउन ओपन होती है तो आपके स्टॉप लॉसेस ऑब्वियसली स्किप हो जाएंगे और आपका लॉस जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे ज़्यादा हो जाएगा। तो ये सेफ्टी है जो crypto options आपको प्रोवाइड करती है, जस्ट बिकॉज वो ऑल द टाइम ट्रेड होती रहती है। तो एक बहुत अच्छा और सेफ पॉइंट है आपके लिए।
अगर एक्सपायरीज़ की बात करें तो निफ्टी के अंदर आपको वीकली और मंथली एक्सपायरीज़ मिलती हैं। इसी के साथ साथ जैसे निफ्टी की एक्सपायरी थर्सडेज़ को होती है, बैंक निफ्टी की वेंसडे को होती है, फिर निफ्टी की ट्यूसडे को होती है, तो आपको तीन चार एक्सपायरीज़ मिल जाती हैं ट्रेड करने को, जिसमें से मोस्टली सिर्फ निफ्टी बैंक निफ्टी ही अच्छे से लिक्विड है। बट यही चीज़ अगर आप bitcoin के अंदर चेक करेंगे तो bitcoin के अंदर bitcoin की ही एक्सपायरीज सातों दिन होती है, तो आपको एक सैटरडे संडे को भी एक्सपायरी मिल जाएगी ट्रेड करने को। और बहुत लोग आई थिंक एक्सपायरी ट्रेडर्स ही हैं stock market के अंदर, तो आपको यहाँ पर सातों दिन एक्सपायरी मिल जाएगी ट्रेड करने को। और उसी के साथ साथ वीकली मंथली एक्सपायरीज तो हैं ही। bitcoin की एक्सपायरी होती है फ्राइडे फ्राइडेज़ को, और वीकली और मंथली एक्सपायरी होती है फ्राइडेज़ को और साढ़े पाँच बजे, ठीक है। मिनिमम मार्जिन की अगर हम बात करें तो निफ्टी के अंदर दस लाख का लॉट होता है और दस लाख के लॉट को अगर आपको फ्यूचर्स ट्रेड करना है, ऑप्शन सेल करनी है, तो आपको मार्जिन रिक्वायर्ड होगा eighty thousand, ninety thousand, one lakh के करीब। तो इसको मैंने अप्रॉक्सीमेटली वन लाख लिख दिया। bitcoin के अंदर अगर आप बात करेंगे तो bitcoin का एक bitcoin की कॉस्ट चालीस हज़ार डॉलर है। चालीस हज़ार डॉलर करीब करीब बत्तीस पैंतीस लाख हो जाता है बेस्ड ऑन प्राइस मूवमेंट। अब इस बत्तीस बत्तीस लाख के एसेट को आप सिर्फ तीस हज़ार रुपये में ट्रेड कर सकते हैं, यानी कि जो मार्जिन आपको पहले एक लाख रिक्वायर्ड था अब सिर्फ तीस हज़ार में ट्रेड कर सकते हैं। बट इससे भी बड़ी बात, इससे बड़ी बात यह है कि आपको bitcoin को पूरा का पूरा ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे निफ्टी के अंदर आपको पचास का एक लॉट, पचास निफ्टी को एक साथ ट्रेड करना पड़ेगा, या बैंक निफ्टी के अंदर पंद्रह का लॉट होता है तो आपको पंद्रह को एक साथ ट्रेड करना पड़ता है। bitcoin के अंदर आप zero point zero zero one bitcoin trade कर सकते हैं सिर्फ तीस रुपये से, ठीक है। तो तीस रुपये आपका मिनिमम अमाउंट रिक्वायर्ड हो जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप मार्केट में तीस रुपये लेके आके ट्रेड करें। इसका मतलब मैं इस तरह से बताना चाहता था कि अगर आपके पास मान लीजिए पचास हज़ार रुपये हैं तो पचास हज़ार रुपये के अंदर आप पूरा का पूरा कैपिटल यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आप तीस हज़ार से एक bitcoin ट्रेड कर सकते हैं और बाकी तीस तीस रुपये जोड़ के भी आप पूरे कैपिटल की यूटिलाइजेशन कर सकते हैं और आपका कैपिटल वेस्ट नहीं होगा। यहीं पे अगर आप निफ्टी के अंदर बात करें तो अगर आप डेढ़ लाख रुपए लेके मार्केट में आते हैं तो आपके बचे हुए पचास हज़ार खाली पड़े रहेंगे और वो कैपिटल वेस्टेड होगा, उस पर आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपको मिनिमम एक लाख रुपए चाहिए एक लॉट के लिए। लेवरेज की अगर आप बात करें तो जैसे कि अंदर हमने निफ्टी के अंदर डिस्कस किया, निफ्टी अभी बीस हज़ार पे चल रहा है, पचास का लॉट होता है, बीस इक्कीस पे है, पचास का लॉट होता है, तो ये आपकी कॉस्ट बन जाती है करीबन दस लाख या दस लाख पचास हज़ार। इसी को अगर आप एक लाख में ट्रेड कर रहे हैं तो आपकी लेवरेज आ जाती है टेन एक्स की। दस लाख की चीज़ को आप एक लाख में ट्रेड करते हैं, आपकी टेन एक्स की लेवरेज आ जाती है। और यही लेवरेज अगर आप bitcoin के अंदर डिस्कस करें तो bitcoin के अंदर आपको मैक्सिमम हंड्रेड एक्स की लेवरेज मिल जाती है, तो जिससे आपकी कैपिटल एफिशिएंसी बढ़ जाती है और आपका आर ओ आई भी बढ़ सकता है।
ठीक है। At the money straddle premium की बात करें तो बेसिकली जब लोग रिस्क के बारे डिस्कस करते हैं कि crypto के अंदर ट्रेड करने में रिस्क ज़्यादा है, सबसे पहली बात गाइस ये डिस्कस कर ली समझ लीजिए कि हम यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग या options बाइंग या ऑप्शन trading की बात कर रहे हैं, हम एसेट्स को बाय करने की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप ऑप्शन सेलिंग या ऑप्शन बाइंग की बात करते हैं तो उसके अंदर देख लीजिए कि रिस्क जो होता है, रिस्क कुछ नहीं होता, सिर्फ वॉलेटिलिटी होती है। bitcoin, ethereum और crypto एसेट्स की वॉलेटिलिटी निफ्टी बैंक निफ्टी से ज़्यादा होती है। इसका क्या मतलब होता है कि आपको options प्रीमियम हायर होते हैं। अब आपके जो options प्रीमियम है वो ऑटोमेटिकली आपके मार्केट की मूवमेंट्स को प्राइस इन करके रखते हैं। bitcoin क्योंकि बहुत ज़्यादा मूव होता है इसलिए उसके ऑप्शन प्रीमियम्स भी बहुत ज़्यादा है, तो आपका पैसा भी बहुत ज़्यादा बन सकता है। सेम केस निफ्टी के अंदर, क्योंकि निफ्टी ज़्यादा मूव नहीं होता है तो उसके ऑप्शन प्रीमियम्स भी बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो अगर हम जनरल बात करें तो निफ्टी के अंदर बीस हज़ार के निफ्टी के अगर आप मंथली एट द मनी देखेंगे तो मतलब अगर आप अगले मंथ दिसंबर मंथ का बीस हज़ार के कॉल पुट देखेंगे या अब मार्केट ऊपर हो गया तो जो भी एट द मनी है उसकी कॉल पुट देखेंगे तो आपको करीबन 500 पॉइंट की मिलेगी। 500 पॉइंट का मतलब यानी कि बीस हज़ार का 500 पॉइंट ढाई परसेंट होता है लॉट साइज़ का, और 500 पॉइंट का मतलब होता है कि आप 500 पॉइंट को बेच के पच्चीस हज़ार रुपये मैक्सिमम प्रीमियम कलेक्ट कर सकते हैं एक लाख रुपए पे, तो मतलब 25% ऑफ मार्जिन हो गया, ठीक है। अब यही चीज़ bitcoin के अंदर अगर आप देखते हैं तो bitcoin के अंदर आपका लॉट साइज़ जो है एक bitcoin आपका चालीस हज़ार का है, तो आपको जो प्रीमियम आप कलेक्ट करते हैं वो चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार का होता है, यानी कि आप अप्रॉक्सीमेटली दस परसेंट का प्रीमियम कलेक्ट कर सकते हैं लॉट साइज़ पे। एंड अगर आप मार्जिन पे बात करें तो अगर आप इसी चीज़ को टेन एक्स लेवरेज करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट ऑफ मार्जिन अपना कैप्चर कर सकते हैं, यानी कि आप सौ रुपये डाल के सौ रुपये कमा सकते हैं। और अगर आप लेवरेज और ज़्यादा बढ़ा दें तो आप सौ रुपये से भी ज़्यादा बना सकते हैं ऑप्शन सेलिंग से। तो crypto एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आप ऑप्शन सेलिंग से ज़्यादा पैसा बना सकते हैं जितना आप मार्जिन डाल रहे हैं, और ये निफ्टी बैंक निफ्टी में पॉसिबल नहीं है। कोलैटरल रिक्वायरमेंट्स की अगर आप बात करें तो जो लोग एक्टिवली ट्रेड करते हैं उनको ये चीज़ समझ आ जाएगी और उनको पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए न्यू होगी। तो निफ्टी के अंदर आपको 50% एटलीस्ट कैश कोलैटरल रखना होता है, बाकी आप अपने stocks, म्यूचुअल फंड्स या सिक्योरिटीज़ को प्लेज करके मार्जिन ला सकते हैं, ठीक है। और अगर आप ये 50% कैश कोलैटरल नहीं मेंटेन करते तो आपके ऊपर एक पेनल्टी और इंटरेस्ट चार्ज होता है। और ये ज़ीरोधा का नया रूल आया था कि आपको इंट्राडे के अंदर भी अब मार्जिन मेंटेन करके रखना पड़ेगा। पहले इंट्राडे में मार्जिन मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, सिर्फ ओवरनाइट में पड़ती थी। तो इसके अंदर अगर आप समझेंगे तो यही होगा कि आपको हंड्रेड रुपीज़ अगर आप मतलब जितना भी आप ट्रेड करना चाहते हैं आप उसको हाफ कैपिटल तो आपको ऐसे ही रखना पड़ेगा एज कैश कंपोनेंट, जिसको आप यूज़ ही नहीं कर सकते, और सिर्फ बाकी पचास परसेंट आपका रिटर्न जनरेट करता रहेगा। तो आपने पचास परसेंट कैपिटल मान लीजिए निफ्टी बीज या stocks में डाल दिया, तो वो एसेट ओवर टाइम अप्रिशिएट करता रहेगा और आपको रिटर्न देता रहेगा, बट आपको बाकी पचास परसेंट जो बचा हुआ है वो आपको कोई रिटर्न नहीं बना के दे सकता। कैश कोलैटरल के अंदर या कैश कंपोनेंट के अंदर जी, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ और जी सेक भी इंक्लूड होता है जो सात परसेंट का रिटर्न देता है, but that is not enough. और एक तरह से आपका कैपिटल जो पचास परसेंट का है वो यूटिलाइज नहीं हो रहा और आपको रिटर्न बना के नहीं दे रहा। बट यही अगर आप bitcoin और ethereum के अंदर देखते हैं तो आप सीधा अपना जो मर्जी एसेट पे आप ट्रेड करना चाहते हैं आप सीधा जाके एसेट को खरीद लीजिए, आप सौ डॉलर का bitcoin खरीद लीजिए और क्रॉस मार्जिन यूज़ करके आप उसके अगेंस्ट ही मार्जिन पे ट्रेड कर सकते हैं। आपको कैश कंपोनेंट मेंटेन करने की या यूएसडीटी मेंटेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Delta Exchange आपको क्रॉस मार्जिन का फीचर नॉर्मली trading के अंदर देता है और आप उसको यूज़ कर सकते हैं। Thanks guys.